हेलो फ्रेंट्स विल्कम बैक टू माई चैनल तो फ्रेंट्स अगर आपकी बालकनी में आधा एक घंटे की धूप आती है तो आप कौन-कौन से प्लांट अपनी बालकनी में रख सकते हो बालकनी को डेकुरेट कर सकते हो इस वीडियो में सब कुछ आपके साथ शेयर करूगी इसलिए वीडियो को आप पूरा जरूर दे कि काफी हैलफुल होगा और पसंद आए तो प्लीज लाइक शेयर जरूर करें चैनल को अगर आपने अवी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंट्स प्लीज सब्सक्राइब कर लीजे बैल आइकन के साथ ताकि हम न्यो व हैंगिंग पोट में भी लगा सकते हो और वैसे पोट में भी लगा सकते हो चाया में भी आप इसको रख सकते हो धूप में भी चार से पांच घंटे की धूप मिले इस प्लांट के ऊपर फूल भी आते हैं लेकिन फूलों का साइज थोड़ा छोटा होता है और आप इसे कट होती हैं काफी छोटी छोटी होती है और उन्हीं के टोप पर इसका छोटासा फूल आता है प्लांट का इसकी ब्रांचिस जो होती है नीचे की साइड लटकती है इसलिए आप इसे हैंगिंग पॉर्ट में लगाकर पूरा दिन की धूप में रख सकते हो यह प्लांट आपको 50 पीज का नर्सरी में मिल जाएगा कटिंग से भी आप इसको तयार कर सकते हो नेक्स्ट प्लांट है हमारा मौस्रोज नाइनो क्लूक या फिर पूर्टूल का कई सारे नामों से जाना जाता है इनकी बहुत सारी वैराइटी होती हैं देसी वैराइटी होती हैं हाइब्रेड होती हैं कलर भी आपको इनके बहुत सारे मिल जाते हैं ये प्लांट आपको नर्सरी में 15 से 20 रुपेज का ही मिल जाता है इसे आप पूरा दिन की धूप में रखी और छोटी छोटी कटिंग से भी आप इसको ग्रो कर सकते हो इसमें आपको पानी कम डालना रहता है है हमारा रैन लिली रैन लिली इसे इसलिए बोला जाता है क्योंकि जैसे ही बरसात पड़ती है तो इसके फूल खिलना स्टार्ट हो जाते हैं इसमें भी आपको कई सारे कलर मिलते हैं इसमें यलो भी होता है वाइट भी होता है और मीनीमम आपको ये 40 रुपेज का सकते हो और नोर्मल पोट में भी आप इसको ग्रो कर सकते हो नेक्स्ट प्लांट है हमारा वेडेलिया वेडेलिया प्लांट जो होता है इसके यलो कलर के फूल बहुत ही सुन्दर लगते हैं देखने में आप इसे बेल की तरह भी फैला सकते हो और इस तरीके से हैंगिंग प प्लांट है और प्लावरिंग नहीं हो रखी है लेकिन मेरे पास इसके तीन से चार कलर है और छोटी छोटी काटिंग इनकी पहुत इजी ग्रो होती है और इन्में भी आपको पानी कम डालना होता है पूरा दिन की धूप में रखी काफी हारडी प्लांट हैं। ओनली आपको 15-20 रुपेज का ये प्लांट नर्सरी में इजी मिल जाएगा नेक्स्ट है हमारा बेबी सन्रोज बेबी सन्रोज ही इस नाम प्लांट का नेम है क्योंकि आप इसको पूरा दिन की धूप में रख सकते हो जितनी तेज इसको धूप मिलती है उधनी अच्छी इस प्लांट पर फ्लावरिंग होती है आप इसे हंग ऑर्ट में grow कर सकते हो प्लास्टिक पो टल में भी जैसे मर्चि आप अपने सक्टीण इस प्लांट को डेकुरेट कर सकते हमारा जीनिया, तो जीनिया की भी पहुत सारी वेराइटी होती है, pillar के color भी आपको इनके बहुत सारे देखने को मिलते हैं, इनकी जो ये हैपरिड वेराइटी होती है, आप इसे hanging pot में भी लगा सकते हो, और normal 8-9 इंच के pot में भी easy grow कर सकते हो, जीनिया की आपको extra care करनी होती ह प्राइज की बात करें तो यह प्लांट आपको 20-40 रुपीज का नर्सरी में मिल जाता है इसके फूलों से भी आप इसको अपने घर पर ग्रो कर सकते हो पहुत इजी नेक्स्ट है हमारा गॉमफरीना प्लांट गॉमफरीना प्लांट भी काफी हारडी प्लांट है और पर्मानेंट प्लांट है एक बार नर्सरी से ले आओगे सालों साल आपके पास रहेगा क्योंकि इसके जो सूखे हुए फूल होते हैं उन्हें अगर आप कहीं पर भी गिरा देते हो बस मिट्टी चाहिए होती है तो तुरंट से ही इसके न्यू प्लांट उगने स्टार्ट हो जाते हैं इसके फूल एक बार खिलने के बाद वन मन्थ तक ऐसे के ऐसे ही आपको फ्रेस दिखाई देती हैं और ये प्लांट आपको नर्सरी में 40 रुपीज का इजी मिल ज जाता है आप इसको कटिंग से भी तैयार कर सकते हो और पूरा दिन जुप में रख सकते हो नेक्स्ट है हमारा परपल हार्ट परपल हार्ट प्लांट को बीया अप पूरा दिन की स्टार्ट में रखें हैंगिंग पोड में लगा ये जल्दी आप नहीं होता है और योज Deborah य नर्सरी में मिल जाता है इसके लावा आप इनको कटिंग से भी अपने घर पर इजी तयार कर सकते हो और इनके उपर टोप पच्छोट ऐसा फूल भी आता है जो की देखने में काफी संदर लगता है इस प्लांट में भी आपको पानी कम ही डालना होता है ज्यादा पानी डालन यह हाइब्रेड वैराइटी है और इसके बहुत सारे कलर आपको नर्सरी में मिल जाते हैं विंका आपको इस टाइम पर 2020 रुपेज के बहुत सारे नर्सरी में देखने को मिलेंगे और इनके कलर भी काफी डिफरेंट होते हैं इसके अलावा आप इनको बीजो से या फिर पर भी तैयार कर सकते हो इनमें फंगस जल्दी लगता है उसकी लिए आप फंजिसाइट पाउडर का यूज कर सकते हो पानी आपको इनमें कम डालना है चेक करके डालना है हर वक्त नमी बनी रहेगी तो भी आपके प्लांट में फंगस लग जाएगा पुरा दिन की धूप में आप इसको रख सकते हो नेक्स्ट है हमारा चैन प्लांट चैन प्लांट काफी हार्डी प्लांट होता है और पर्मनेंट प्लांट होता है इसे आप धूप में रखिए चाया में रखिए कहीं पर भी खराब नहीं होता है और हैंगिंग पोर्ट में लगा हुआ बहुत एक plant से ही आप इसके धेरो plant अपने घर पर तैयार कर सकते हो काफी easy है next है हमारा rio, rio भी काफी hardy plant होता है और permanent plant होता है 40 rupees का आपको nursery में मिल जाएगा इसके पास से ही इसके baby plant निकलते रहते हैं जिने आप निकालकर अलग कर सकते हो और एक plant से ही बहुत सारे अपने घर पर तयार कर सकते हो hanging pot में लगाई ये, normal pot में लगाई ये छाया में रखिए, दूप में रखिए कहीं पर भी आप इसको grow कर सकते हो ये plant जल्दी से खराब होने वाला नहीं होता है इसकी भी आपको 2-3 variety मिलती हैं इसमें एक बड़ी होते हैं प्लांट जिनकी पत्तिया काफी लोंग होती है इस वीडियो में इतना ही आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो